हेलो स्टूडेंट, एक बार फिर से स्वागत करते हैं हम। भाग तीन सारणी determinnant के बारे में बता रहे हैं। तो जैसा कि भाग टू में हमने बताया था एक एक नंबर का क्वेश्चन जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट था, उसको हमने बता दिया है। भाग तीन में हम भी एक और दो नंबर के क्वेश्चन दोनों को मिक्स करके बताएँगे, जो इस बार पूछे जाएँगे। तो हमें आशा नहीं, पूरा विश्वास है कि इस बार क्वेश्चन जो पूछे जाएँगे उस टाइप के क्वेश्चन हम बना रहे हैं। तो देखिए, शारीरिक determinnant में क्वेश्चन नंबर वन, सिद्ध कीजिए कि x बराबर वन इस समीकरण का मूल है और ये determinnant दिया गया इक्वल टू ज़ीरो के। पूछ रहा है कि x बराबर वन इस समीकरण का मूल है, यही पूछ रहा है। अब मूल इसका होने का मतलब क्या होता है कि मतलब ये मान इसमें सहमत होना चाहिए, मतलब ये मान इसमें रखने पर ये मान आना चाहिए, तभी तो क्या करेंगे, लिखेंगे x बराबर वन मान रखने पर इस सारणी में x का मान रखेंगे। तो चलिए रखेंगे तो वन प्लस वन, वन रखेंगे तो one plus one two three five, two और यहाँ पे हो जाएगा थ्री फाइव और ये टू थ्री और ये भी फाइव, ये हो गया। अब यहाँ पे देखिए ये क्या हो रहा है आपस में सब एक जैसे हैं, मतलब ये तो हो जाएगा ज़ीरो, होगा ही होगा ज़ीरो। जब इसका मान ज़ीरो आ गया, इसके ज़ीरो के बराबर हो गया, तो ये मूल क्या हो गए इस, तो लिखेंगे अतः x बराबर वन इस समीकरण का मूल है। ये छोटा ही क्वेश्चन है, एक नंबर का क्वेश्चन है, लेकिन बहुत लोग उलझ जाते हैं, इसलिए हमने सोचा इसको पहले बता देते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं question number two. Question number two, यहाँ पे ये क्वेश्चन नंबर टू है, इसको हमें क्या करना है, सिद्ध करना है। तो हमने दो विधि बताया था, या तो विस्तार से करिए या तो बिना विस्तार से। तो चलिए हम इस बार बिना विस्तार से न बताकर विस्तार से बताते हैं। तो विस्तार से बताएँगे तो पहले इसको कॉमन करेंगे b माइनस सी को, तो इसका गुणा इधर करेंगे, इसका गुणा इधर, मतलब a माइनस बी, फिर माइनस लेंगे c माइनस ए को कॉमन करेंगे तो ब्रैकेट में लिखेंगे, इसको छोड़ देते हैं, इसको जब छोड़ेंगे तो लिखेंगे b माइनस ये इसका गुणा इसमें c, अब प्लस a माइनस बी लेते हैं, कॉमन करेंगे a माइनस बी, तो ये छोड़ेंगे और ये छोड़ेंगे, तो c यहाँ पे सी माइनस ए कर देंगे। ये हमने कर लिया। अब देखिए क्या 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 लाना है हमें, जो लाना है उसके अनुसार हम देख लेते हैं। तो क्या करते हैं, आपस में मल्टीप्लाई हम कर लेते हैं, B minus C A minus B. तो देखिए बी माइनस सी और ए माइनस बी कहाँ पे है, पहले वो लाना है। तो ये चीज देखिए B minus C A minus B, पहला वाला तो हमें मिल गया माइनस, तो पहले वाले को लिखेंगे बी माइनस सी और ए माइनस बी, पहला वाला छोड़ देंगे क्योंकि हमें वो चीज लाना है। और उसके बाद सी माइनस ए का होल स्क्वायर, तो सी माइनस ए का होल स्क्वायर यहाँ पे दिख रहा है, चलिए मल्टीप्लाई करके देख लेते हैं। माइनस मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा C B plus C square, फिर यहाँ पे ये माइनस के साथ लेते रहेंगे प्लस ए बी, और यहाँ पे इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये प्लस हो जाएगा और ये माइनस ए सी इधर हो गया, प्लस इसका मल्टीप्लाई करेंगे A C minus A square और minus B C plus A B, ये हो गया। अब इधर बी माइनस सी और ए माइनस बी, ये तो इधर का छोड़ देंगे माइनस। अब देखिए यहाँ पे अब कौन किसी से कट रहा है या क्या हो रहा है, पहले इसको देख लीजिए। अब यहाँ पे देखिए ये सी बी इससे सी बी से कट जाएगा, बी सी या सी बी दोनों एक ही होता है। अब यहाँ पे ये इससे कट जाएगा तो बचेगा सी स्क्वायर और माइनस ए स्क्वायर, यहाँ पे ए बी यहाँ पे ए बी मिलकर प्लस टू ए बी। अब ये किसका फॉर्मूला होता है, अब यहाँ पे माइनस को कॉमन कर लेंगे, पहले माइनस को कॉमन करेंगे तो ये ब्रैकेट जब लगाएँगे तो ये चिन्ह चेंज हो जाएगा, ये चिन्ह चेंज हो जाएगा क्योंकि ब्रैकेट लगा दिया। और ये फॉर्मूला होता है सी माइनस ए का होल स्क्वायर, और यहाँ पे ये चीज बचा हुआ है ए माइनस बी। इस तरह से इस क्वेश्चन को आप आराम से कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं question number three. Question number three, अब इसको हमें जीरो के बराबर लाना है, तो इसमें क्या दिख रहा है आपको, एक चीज देखिए, अगर हम C1 में सभी को जोड़ देते हैं, C1, C2, C3 तीनों को अगर जोड़ देते हैं तो क्या मिल जाएगा, ए से ए कटेगा, बी से बी, सी से सी, तो कट जाएगा। तो उसको लिखेंगे C1 में C1 plus C two plus C three, ये लिखेंगे। जब ये लिखेंगे तो हमें मिलेगा क्या, हमें पहले में जीरो मिल जाएगा और ये बच जाएगा बी माइनस सी और सी माइनस ए। इसमें भी घटा देंगे तीनों से जीरो, सी माइनस ए और ए माइनस बी, इसमें भी जीरो, ए माइनस बी और बी माइनस सी, ये हो गया। अब किसी भी स्तंभ या पंक्ति का अवयव अगर तीनों जीरो होता है तो उसका मान होता है जीरो, तो ये जीरो के बराबर हो जाएगा। इस तरह से इसको भी आप प्रूव कर सकते हैं। तो हमें उम्मीद है दोस्तों ये छोटे-छोटे क्वेश्चन आपको समझ में आ रहे होंगे, क्योंकि एक एक नंबर का ये क्वेश्चन है। तो आगे जाकर हम बड़े-बड़े क्वेश्चन को इसलिए बताएँगे क्योंकि आपको दो दो नंबर, तीन तीन नंबर, चार चार नंबर का क्वेश्चन कैसे पूछता है हम उसको आगे जाकर बताएँगे अगले भाग में।
चलिए शुरू करते हैं question number four. Question number four. दोस्तों, आपको एक बात बताते हैं, यदि आपको समझ में नहीं आता है कि C one C two R one R two ये कैसे करते हैं तो सबसे सिंपल सा तरीका है विस्तार से करिए। तो विस्तार से करने का हम तरीका बता देते हैं। तो पहले को कॉमन करेंगे A square plus one common करेंगे तो ये छोड़ेंगे, इसका गुणा इधर, इसका गुणा इधर करेंगे। तो लिखेंगे बी स्क्वायर प्लस वन और इसका गुणा सी स्क्वायर प्लस वन ये तो हो गया इन दोनों का गुणा। और माइनस इसको कॉमन करेंगे ए बी को तो ये छोड़ देंगे। तो लिखेंगे ए बी गुणे ए बी माइनस करेंगे। इसका गुणा इसका गुणा तो इसका इसमें करेंगे तो ए बी और गुणा कर लेंगे सी स्क्वायर प्लस वन। ये हो गया। अब इसका गुणा इधर करेंगे, माइनस ए सी गुणे बी सी, ये हो गया, ये गुणा हो गया। अब फिर ए सी को कॉमन करेंगे प्लस ए सी को कॉमन करेंगे तो ये छोड़ देंगे, ये ए बी गुणे बी सी माइनस इसका गुणा इसमें करेंगे ए सी गुणे बी स्क्वायर प्लस वन, ये हो गया। अब इसको क्या करना है आपको, बस हल करना है और कुछ हल करना है और कुछ करना नहीं है, बस हल करने यदि आपको आता है अच्छे से तो ये क्वेश्चन आपको आराम से सॉल्व हो जाएगा। तो ये हो जाएगा। अब इसको हम डायरेक्ट हल करेंगे इस पहले सब इसको, तो A square B square plus A square C square plus, अब इसमें आ जाते हैं ए स्क्वायर प्लस ये इसमें मल्टीप्लाई हो गई आ जाएगा बी स्क्वायर प्लस इसमें आ जाएगा C square plus one minus A square B square minus A square C square, ये यहाँ से, ठीक है, ये हमने कर दिया। अब ये पूछेंगे आप कहाँ से आ गया, तो ये आपको इसी से मल्टीप्लाई करने के बाद आएगा। फिर अब इसमें क्या मिलेगा, one plus A square plus B square plus C square बचेगा, A square B square C square ये बचेगा, बाकी सब कट पिट जाएगा। तो यही हमारा हो जाएगा आंसर। तो हमें उम्मीद है दोस्तों ये क्वेश्चन आपको चारों समझ में आए होंगे। तो इसका भाग फोर देखना ना भूलें, क्योंकि भाग फोर में हमने चार चार नंबर तीन तीन नंबर का क्वेश्चन हमने बनाया है। तो थैंक यू दोस्तों, thank you for watching my videos.